Welcome friends, आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं अंशुमान पांडे एक बार फिर आप सभी लोगों के लिए class tenth subject English prose first flight book का लेसन सेकंड, जिसका नाम Nelson Mandela Long Walk To Freedom है, लेकर के आया हूँ। इसके राइटर का नाम नेल्सन रोलिहलाहला मंडेला है। इस लेसन में ये राइटर जो हैं ये ऑटोबायोग्राफी लिखे हैं और इस ऑटोबायोग्राफी में इन्होंने अपार्थीड यानी कि रंग भेदी के बारे में बताया है कि ये सारी कुरीतियाँ जो हैं समाज की, देश की, ये बहुत ही काफ़ी बुरी होती हैं। तो आइए सीधा हम सभी लोग चलते हैं अपने टेक्स्ट के ऊपर, तब उसके बारे में जानेंगे कि इस लेसन में क्या-क्या चीज़ कैसे कैसे घटित हुआ है। आइए सीधा हम सभी लोग चलते हैं। यहाँ से देखिए, Apartheid is a political system that separates people according to their race. Apartheid, apartheid रंग भेदी, is a यानी कि रंग का भेदभाव, is a political system एक राजनैतिक व्यवस्था है, that separates people जो लोगों को अलग करती है, अकॉर्डिंग टू their race उनकी जाति के अनुसार। कहनी उससे क्या आप कह सकते हैं, which of the three countries तीन देशों में से कौन सा, नेम्ड बिलो जिनके नाम नीचे दिए गए हैं, had such a political system इस प्रकार की राजनैतिक व्यवस्था हैड मीन्स रखता था, अनटिल वेरी रिसेंटली अभी हाल ही में। First United States of America संयुक्त राज्य America, South Africa and third Australia. आप सभी लोगों को ये बता दें कि इस लेसन में हम सभी लोग साउथ अफ्रीका के बारे में पढ़ने वाले हैं। आगे बढ़िए। Second point, have you heard of Nelson Mandela? क्या आपने Nelson Mandela को सुना है? Mandela and his African National Congress Party, Mandela और उनकी African National Congress Party spent a lifetime fighting against apartheid. Mandela और उनकी नेशनल कांग-, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस जो पार्टी का नाम है, स्पेंट बिताई थी, अ लाइफ टाइम मीन्स पूरा जीवन लगा दी थी, फाइटिंग मीन्स लड़ने के लिए, अगेंस्ट अपार्थीड मीन्स इस रंग भेदी यानी कि रंग के भेदभाव के खिलाफ लड़ने में इन्होंने अपना जीवन लगा दिया। Mandela had to spend thirty years in prison. Mandela had to spend, Mandela को बिताना पड़ा था, थर्टी इयर्स तीस वर्षों इन प्रिजन जेल में। कहाँ पे? तीस वर्ष मंडेला को अपार्थीड के खिलाफ लड़ने के लिए, यानी कि रंग भेद के खिलाफ अपनी लड़ाई को जारी रखने के लिए जेल में बिताना पड़ा था। आगे देखिए, फाइनली अंततः democratic elections were held in South Africa in 1994। Finally अंततः यानी कि अंत में, डेमोक्रेटिक इलेक्शंस मीन्स लोकतांत्रिक चुनाव जिसमें जनता चुनती है अपने नेता को, वेयर हेल्ड मीन्स आयोजित हुए थे, in South Africa in 1994। कब? साउथ अफ्रीका में उन्नीस सौ चौरानवे में, सन उन्नीस सौ चौरानवे में साउथ अफ्रीका में लोकतंत्र चुनाव का आयोजन हुआ था, चुनाव हुआ था अंततः। And Mandela became the first black president of a new nation. And Mandela became, और मंडेला बने या बने थे, द फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट, क्या बने थे? प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति ऑफ अ न्यू नेशन, इस एक नए राष्ट्र के, एक नए राष्ट्र के प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति बने थे। कौन बने थे? Mandela, Nelson Mandela. आगे देखिए, इन दिस एक्सट्रैक्ट, इस उद्धरण में, from his autobiography Long Walk To Freedom, अपनी आत्मकथा लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जिसका नाम है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, यानी कि अपनी आत्मकथा जिसका नाम लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम है के उद्धरण से, इस उद्धरण से मंडेला स्पीक्स अबाउट है हिस्टोरिक ऑकेजन। मंडेला स्पीक्स, मंडेला बोलते हैं, अबाउट किसके बारे में बोलते हैं? अबाउट ए हिस्टोरिक ऑकेजन, एक ऐतिहासिक पर्व, ऐतिहासिक अवसर के बारे में बोलते हैं। द इनोग्रेशन, हिस्टोरिक ऑकेजन का नाम क्या है? द इनोग्रेशन, क्या नाम है? उद्घाटन सभा। कैन यू गेस, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं? What the occasion might be, कि क्या अवसर अथवा पर्व हो सकता है। चेक योर गेस, अपने अनुमान की जांच कीजिए। विथ दिस न्यूज आइटम, समाचार के इस संस्मरण, कौन सा संस्मरण? फ्रॉम द बीबीसी, बीबीसी से, ऑफ टेन मई 1994, दस मई उन्नीस सौ चौरानवे के, दस मई उन्नीस सौ चौरानवे के बीबीसी के समाचार संस्मरण से आप अपने अनुमान का जांच कीजिए।
बॉक्स में लिखा हुआ थॉट भी हम सभी लोग पढ़ लें, फिर आगे बढ़ते हैं। Mandela becomes sorry Mandela becomes South Africa's first black president. Mandela becomes, Mandela बनते हैं साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका के फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट, प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति। ये हेडिंग है। अब इस हेडिंग में जो कुछ भी लिखा है अंदर उस पार्ट को हम सभी लोग पढ़ रहे हैं। Nelson Mandela has become South Africa's first black president after more than three centuries of white rule. Nelson Mandela South Africa के प्रथम राष्ट्रपति चुने जाते हैं, वो भी कब? तीन शताब्दियों तक गोरे लोगों के शासन के बाद। आफ्टर के बाद, मोर देन मीन्स से भी अधिक, थ्री सेंचुरी तीन शताब्दियों ऑफ वाइट रूल मीन्स गोरे लोगों के शासन के, यानी कि गोरे लोगों के तीन शताब्दियों से भी अधिक शासन के बाद मंडेला साउथ अफ्रीका के प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति बने हैं। Mister Mandela's African National Congress ANC party won 252 of the 400 seats in the first democratic elections of South Africa's history. Mister Mandela's African National Congress ANC party, Mister Mandela या श्रीमान मंडेला की African National Congress ANC party won means जीती थी 252 ऑफ द 400 सीट्स, 400 सीटों में से दो सौ बावन सीटें in the first democratic election of South Africa's history, South Africa के इतिहास में प्रथम लोकतांत्रिक चुनाव में, साउथ अफ्रीका के इतिहास के प्रथम लोकतांत्रिक चुनाव में 400 सीटों में से दो सौ बावन सीटें मंडेला की African National Congress ANC party जीती थी। नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए। The inauguration ceremony took place in the Union Buildings Amphitheatre to Pretoria today, attended by politicians and dignitaries from more than 140 century, sorry, countries around the world. The inauguration ceremony. इस उद्घाटन समारोह में, इस उद्घाटन समारोह, यह उद्घाटन समारोह, द इनॉग्रेशन सेरेमनी, यह उद्घाटन समारोह टुक प्लेस संपन्न हुआ in the Union Building Amphitheatre in Pretoria today. आज प्रिटोरिया की यूनियन बिल्डिंग की यूनियन बिल्डिंग की एम्फी थिएटर मीन्स रंगशाला में, आज प्रिटोरिया की यूनियन बिल्डिंग की रंगशाला में यह उद्घाटन समारोह टुक प्लेस मीन्स संपन्न हुआ। अटेंडेड जिसमें शामिल रहे around the world hundred forty countries more than 140 देशों से भी अधिक विश्व के कोने कोने चारों तरफ से आए हुए कौन लोग, पॉलिटिशियंस एंड डिग्निटरीज। ठीक है, ध्यान दीजिए। यह उद्घाटन समारोह एक सौ विश्व के चारों तरफ से 140 देशों से भी अधिक आए हुए राजनीतिज्ञों और गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में प्रिटोरिया के आज यूनियन बिल्डिंग की रंगशाला में यह उद्घाटन समारोह या उद्घाटन सभा संपन्न हुई। आगे देखिए, नेवर नेवर अगेन, ये लाइन डबल इन्वर्टेड कामा में लिखा हुआ है, स्टूडेंट्स जरूर ध्यान दें। जब भी किसी एस्से में या किसी स्टोरी में अथवा अदर लेख में जब डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर कोई लाइन लिखी हो तो उसके अंदर उस स्टोरी के अंदर के जो करेक्टर प्रस्तुत किए गए हैं राइटर के द्वारा, उनके द्वारा बोली गई ये बात होती है, स्टेटमेंट होता है, उनकी स्पीच होती है। ये राइटर के खुद के शब्द नहीं होते हैं, वो करेक्टर के थ्रू अपनी बात को प्रकट करता है। देखिए, नेवर नेवर अगेन, कभी नहीं कभी नहीं दोबारा। विल दिस ब्यूटीफुल लैंड, यह सुंदर धरती, एक्सपीरियंस, और विल आगे लगा हुआ, विल एक्सपीरियंस अनुभव करेगी, the oppression of one by another, एक का दूसरे के द्वारा किया गया शोषण, एक का दूसरे के द्वारा किए गए शोषण का अनुभव यह सुंदर धरती अब कभी नहीं कभी नहीं दोबारा करेगी, शोषण का अनुभव करेगी। सेड, अब डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज हो गया। Said Nelson Mandela in his address, Nelson Mandela अपने संबोधन में कहे। आगे देखिए, Jubilant scenes on the streets of Pretoria followed the ceremony with blacks, whites and coloureds celebrating together. More than 1 lakh South African men, women and children of all races sang and danced with joy. Jubilant scenes, भव्य दृश्य, on the streets of Pretoria, Pretoria की गलियों में, यानी प्रिटोरिया के कोने कोने की गलियों में, फॉलोड अनुसरण की, द सेरेमनी इस समारोह का, विथ ब्लैक्स ब्लैक लोगों के साथ, वाइट्स गोरे लोगों के साथ, एंड कलर्स और यह जो रंगीन सेलिब्रेटिंग, ये जो मनाया जा रहा था सभा, टुगेदर साथ साथ, more than one lakh South African, एक लाख से भी अधिक साउथ अफ्रीका के men, women and children of all races sang and danced with joy. आदमी, औरतें, चिल्ड्रन बच्चे, ऑफ ऑल रेसेस सभी जातियों के, sang and danced with joy आनंद से गाना गाए और नृत्य किए, नाचे। यानी कि साउथ अफ्रीका के एक लाख से भी अधिक आदमी, औरतें, बच्चे सभी जातियों के आनंद से नृत्य किए और गीत गाए इस समारोह में। और वो दृश्य कैसा था इस प्रिटोरिया की गलियों में, ये भव्य दृश्य था। आगे देखा जाए, यहाँ पे एक्टिविटी कुछ बच्चों के लिए दिया हुआ है ताकि वो एक एक वर्ड को समझें, उसको जो है उसकी व्याख्या की गई है ताकि खूब डिटेल में बच्चों को ये लेसन समझ में आए। इसको बाद में कर लिया जाएगा, पहले लेसन को हम सभी लोग समझ लें, फिर आगे बढ़ते हैं। Tenth May dawned bright and clear. दस मई का सुबह डॉन सुबह था, ब्राइट एंड क्लियर कैसा था, चमकीला और स्वच्छ था। From the past few days, पिछले कुछ दिनों से, I had been pleasantly besieged by dignitaries and world leaders who were coming in pay their respects before the inauguration. For the few days, पिछले कुछ दिन, for the past few days, पिछले कुछ दिनों से, I had been pleasantly besieged, मैं प्रसन्नतापूर्ण रंग से बिजाइंड घिरा हुआ था, बाय डिग्निटरीज गणमान्य व्यक्तियों के द्वारा, एंड वर्ल्ड लीडर्स और विश्व के नेताओं के द्वारा, who were coming जो आ रहे थे, टू पे अर्पित करने के लिए, दियर रिस्पेक्ट्स अपने सम्मान को, बिफोर the inauguration इस उद्घाटन समारोह के समक्ष, इस उद्घाटन समारोह के समक्ष ये जो विश्व के कोने कोने से गणमान्य व्यक्ति और नेता थे, यह उद्घाटन समारोह के समक्ष अपना सम्मान देने के लिए आ रहे थे। उनसे मैं प्रसन्नतापूर्वक घिरा हुआ था। कौन? Nelson Mandela, who was the first black president of South Africa. The inauguration would be the largest gathering ever of international leaders on South African soil. The inauguration would be the largest gathering.
यह उद्घाटन सभा वुड बी यहाँ पे थी। द लार्जेस्ट गैदरिंग में सबसे भारी संख्या ever of international leaders of South African soil, अंतर्राष्ट्रीय नेता जो इस साउथ अफ्रीका के धरती पर आए थे, उनका यह जो आगमन था, इसमें जो लोग एकत्रित हुए थे इस उद्घाटन समारोह में उनके साथ ये संख्या बहुत बड़ी थी। यानी कि इतनी बड़ी संख्या में साउथ अफ्रीका की धरती पर इतने ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय नेताओं का एकत्रीकरण नहीं हुआ था। आगे देखिए, the ceremony took place in the lovely sandstone amphitheatre formed by the Union Buildings in Pretoria. The ceremonies, ये समारोह टुक प्लेस संपन्न हुआ था in the lovely sandstone amphitheatre by the Union Building in Pretoria. Pretoria की यूनियन बिल्डिंग की सुंदर बनी सैंड स्टोन एम्फी थिएटर यानी कि रंगशाला में यह समारोह प्रिटोरिया की यूनियन बिल्डिंग की सुंदर बनी सैंड स्टोन रंगशाला में संपन्न हुआ था। फॉर डेकेड्स, दशकों से, this had been the seat of white supremacy, यह स्थान रहा था। For decades this had been the seat of white supremacy, दशकों से, फॉर डेकेड्स मीन्स दशकों से, this had been the seat, यह स्थान रहा था, ऑफ वाइट सुपरमेसी, गोरे लोगों की श्रेष्ठता का, गोरे लोगों की श्रेष्ठता सर्वोच्चता का यह दशकों से स्थान रहा था। कौन सी जगह? आप सभी लोग बताएंगे कि हम बताएं? हम ही बताते हैं, आप लोग बताएंगे तो बहुत समय लग जाएगा। यहाँ पे अभी बताया गया प्रिटोरिया की यूनियन बिल्डिंग जो थी, उसकी जो रंग, रंगशाला थी, एम्फी थिएटर, ये जो स्थान थी, ये इन गोरे लोगों की श्रेष्ठता सर्वोच्चता का दशकों से स्थान था। एंड now, और अब, it was the site of rainbow gathering, अब यह इंद्रधनुष के रूप में आए एकत्र हुए, ऑफ डिफरेंट कलर्स, भिन्न भिन्न रंगों वाले, एंड नेशंस, और भिन्न भिन्न राष्ट्रों के, फॉर द इंस्टॉलेशन, स्थापना के लिए, of South Africa's first democratic, South Africa के प्रथम लोकतांत्रिक नॉन रेशियल गवर्नमेंट, जाति विहीन सरकार का स्थान था। कौन सा स्थान? प्रिटोरिया में जो यूनियन बिल्डिंग थी, वो बिल्डिंग और उसकी रंगशाला जो सुंदर सैंड स्टोन से बनी थी, ये अब किनका स्थान बन चुकी थी? ये इंद्रधनुष के रूप में इकट्ठा हुए भिन्न भिन्न रंगों वाले भिन्न भिन्न राष्ट्रों का तथा साउथ अफ्रीका के प्रथम लोकतांत्रिक लोकतंत्र की स्थापना का तथा जाति विहीन सरकार की स्थापना का स्थान बन चुका था। नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए। On that lovely autumn day I was accompanied by my daughter Zenani. On that lovely autumn day, उस सुंदर पतझड़ के दिन, I was accompanied by my daughter Zenani, मैं अपनी पुत्री जेनानी के साथ था। ऑन the podium platform पर Mister de Klerk was first sworn in as second deputy president. Mister de Klerk, Mister de Klerk को वाज फर्स्ट स्वर्ण, सबसे पहले स्वर्ण शपथ दिलाई गई थी। इन अंदर एज सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट, किस रूप में? द्वितीय उपराष्ट्रपति के रूप में। प्लेटफॉर्म के ऊपर मिस्टर डे क्लर्क को द्वितीय उपराष्ट्रपति के रूप में सबसे पहले शपथ दिलाई गई थी। Then आगे देखिए, Thabo Mbeki was sworn in as first deputy president. उसके बाद थाबो मबेकी को वाज शोर्न शपथ दिलाई गई एज फर्स्ट डिप्टी प्रेसिडेंट, प्रथम उपराष्ट्रपति के रूप में। When it was my turn, जब मेरी बारी आई, I pledged to obey and uphold the constitution and to devote myself to the well-being of the republic and its people. When it was my turn, जब मेरी बारी आई, आई प्लेज्ड मैंने प्रतिज्ञा किया, टू ओबे पालन करने के लिए, एंड अपहोल्ड और अडिग रहने के लिए, the constitution संविधान के प्रति, and to devote myself to the wellbeing और अपने आप को कल्याण के लिए, ऑफ the Republic गणतंत्र के प्रति, एंड इट्स पीपुल और अपने लोगों के प्रति। जब मेरी बारी आई तो मैंने इसके संविधान तथा अपने लोगों के कल्याण के प्रति तथा लोकतंत्र के प्रति खुद को समर्पित करने का प्रतिज्ञा किया और इसका संविधान का पालन करने का प्रतिज्ञा लिया या शपथ लिया। टू the assembled guest, एकत्रित मेहमानों के प्रति, एंड the watching world और देखने वाले संसार के प्रति, I said मैंने कहा, टुडे आज, ऑल ऑफ अस do हम सभी लोग, but our presence here, sorry by our presence here यहाँ पर अपनी उपस्थिति के द्वारा, confer glory and hope to new born liberty, कन्फर प्रदान करते हैं। क्या प्रदान करते हैं? ग्लोरी एंड होप, शान और उम्मीद प्रदान करते हैं। टू न्यू बॉर्न लिबर्टी, नवजात आज़ादी को। Out of the experience of an extraordinary human disaster that lasted too long must be born a society of which all humanity will be proud. Out of the experience of an extraordinary human disaster, एक विशेष मानव आपदा के अनुभव के बाद, दैट लास्टेड टू लॉन्ग, जो अधिक समय से जारी रहा, मस्ट बी बॉर्न, अवश्य ही पैदा होना चाहिए, ए सोसाइटी, एक समाज, ऑफ which, जिस पर, all humanity will be proud, जिस पर सभी मानवता को गर्व हो। नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए। We who were outlaws not so long ago have today been the rare privilege to be host to the nations of the world on our own soil. We, हम सब, who are outlaws not so long ago, जो दुनिया से कटे रहे, have today been given the rare privilege, आज हमें दुर्लभ अवसर प्रदान किया गया है। हैव टुडे बीन गिवन, हमें प्रदान किया गया है आज, द रेयर प्रिविलेज, क्या प्रदान किया गया है? दुर्लभ अवसर, टू बी होस्ट, मेजबानी करने के लिए, मेजबान बनने के लिए, टू द नेशंस, उन राष्ट्रों का, of the world on our own soil, पूरे संसार का, कहाँ पर? ऑन our own soil means अपने स्वयं की धरती पर। आज हम सब लोग, हम सभी लोग जो इतने लंबे समय तक दुनिया से कटे रहे, आज हमें इस पूरे विश्व का अपनी स्वयं की धरती पर सभी राष्ट्रों का मेजबानी करने का दुर्लभ अवसर प्रदान किया गया है। We thank all of our distinguished international guests for having come to take position, possession with the people of our country of what is after all a common victory for justice, for peace, for human dignity. We thank, हम धन्यवाद देते हैं, all of our distinguished international guest, किनका धन्यवाद देते हैं? अपने सभी अंतर्राष्ट्रीय विशिष्ट मेहमानों का, फॉर हैविंग कम, आने के लिए, एंड टेक पोजेशंस, और अपनाने के लिए, with the people of our country, हमारे देशवासियों के साथ, ऑफ what is, After all a common victory, और जो है क्या चीज़, अ कॉमन विक्ट्री, एक सीधी जीत, ऑफ जस्टिस न्याय की, फॉर पीस शांति की, फॉर ह्यूमन डिग्निटी और मानव शान की, मानवता के शान की, शांति की, न्याय की, जो एक सरल एक साधारण जीत है, उसे हमारे देशवासियों के साथ अपनाने के लिए मैं अपने इन सभी अंतर्राष्ट्रीय विशिष्ट मेहमानों का धन्यवाद करता हूँ। ये बात कौन कहा? Nelson Mandela ji, who was the first black president of South Africa. आगे देखिए, we have at last achieved our political emancipation. At last अंततः, we have achieved हमने प्राप्त कर लिया है, our political emancipation अपनी राजनैतिक मुक्ति को, हमने अपनी राजनैतिक मुक्ति को प्राप्त कर लिया है। कब? एट लास्ट अंततः, we pledge हम शपथ लेते हैं, our self to liberate all our people अपने सभी लोगों को मुक्त करने के लिए, from the continuing bondage of poverty सतत जारी गरीबी को, डिप्रीवेशन अभाव को, सफरिंग कष्टों को, दुख को, जेंडर लिंग भेद को, एंड अदर डिस्क्रिमिनेशन तथा दूसरे भेदभावों को समाप्त करने का हम क्या करते हैं? शपथ लेते हैं। इनसे हम अपने लोगों को मुक्त करते हैं। Never never and never again, दोबारा कभी नहीं, दोबारा। शैल it be ऐसा होगा, दैट कि दिस ब्यूटीफुल लैंड कि यह सुंदर धरती, will again experience यह सुंदर धरती अनुभव करेगी, the operation शोषण का, ऑफ वन बाय अनदर एक का दूसरे के द्वारा किए गए, एक का दूसरे के द्वारा किए गए शोषण का अनुभव दोबारा ये सुंदर धरती अब कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं करेगी। अगली लाइन में वो कहते हैं, the sun shall never set on so glorious a human achievement. The sun shall never set on so glorious, इतनी शानदार, सो ग्लोरियस इतनी शानदार, ए ह्यूमन अचीवमेंट एक मानवीय उपलब्धि का क्या चीज, सन शैल नेवर सेट कभी डूबेगा नहीं। लेट फ्रीडम रीगन स्वतंत्रता का साम्राज्य हो। Let freedom reign, reign means साम्राज्य और फ्रीडम मीन्स स्वतंत्रता और लेट मीन्स हो, स्वतंत्रता का साम्राज्य हो। गॉड ब्लेस अफ्रीका, ईश्वर अफ्रीका को वरदान दो। ओरल कंप्रीहेंशन चेक अभी हम सभी लोग नहीं करेंगे, बाद में किया जाएगा।
आगे देखिए यहाँ से, अ फ्यू मोमेंट्स लेटर, कुछ क्षणों के बाद, we all lifted our eyes, हम सभी लोग अपनी आंखें, अपनी निगाहें, लिफ्टेड उठाए। कहाँ उठाए? इन ऑ एज, कैसे उठाए? भय से उठाए। As a spectacular array of South African jets, जैसा कि या जैसे ही ए स्पेक्टेकुलर, एक शानदार दृश्य, of South African jet, South Africa के जेट विमानों का, हेलीकॉप्टर्स, हेलीकॉप्टरों का, एंड ट्रूप कैरियर्स, और लड़ाकू विमानों का, रोड दहाड़ा, इन परफेक्ट फॉर्मेशन, पूर्ण आकृति में, over the union buildings, union बिल्डिंगों के ऊपर। It was not only a display of pin point precision and military force, it was not only a display, यह केवल प्रदर्शन मात्र नहीं था। किस चीज़ का? आप पिन पॉइंट प्रिसीशन, सही तालमेल का, एंड मिलिट्री फोर्स, और फौजी शक्ति का। यह फौजी शक्ति का सही तालमेल का प्रदर्शन मात्र नहीं था, बट ए डेमोन्स्ट्रेशन, बल्कि यह प्रदर्शन था, of a military's loyalty to democracy, बल्कि यह प्रदर्शन जो था वह फौज का की वफादारी, लॉयल्टी वफादारी का, टू डेमोक्रेसी लोकतंत्र के प्रति, टू ए न्यू गवर्नमेंट नई सरकार के प्रति, that had been freely and fairly elected, जो स्वतंत्रता से, एंड फेयरली और सुंदरता से, इलेक्टेड चुनी गई थी। ओनली मोमेंट्स बिफोर, कुछ ही क्षणों पहले, द हाईएस्ट जनरल्स, सर्वोच्च जनरल, जनरलों ने, of the South African Defence Force, South Africa की रक्षा शक्ति, एंड पुलिस, और पुलिसों के, दियर चेस्ट बीडेक्ड, उनके सीने, उनकी छातियां सजी हुई थी, बीडेक्ड सजी हुई थी, विथ रिबन्स, फीतों से, एंड मेडल्स, और मेडलों से, फ्रॉम डेज गॉन बाय, कई दिनों से, सल्यूटेड मी, इन लोगों ने मुझे सल्यूट किया। यहाँ ध्यान दीजिए, जो सर्वोच्च जनरल थे किस चीज़ के? डिफेंस फोर्स के, यानी कि रक्षा सुरक्षा बल के, एंड पुलिस, और पुलिस के जो सर्वोच्च जनरल थे, जिनकी छातियां रिबनों से और मेडलों से कई दिनों से सजी हुई थी। सल्यूटेड मी, मुझे सल्यूट किए, एंड प्लेड, और शपथ लिए, दियर लॉयल्टी, अपनी वफादारी का। I was not unmindful, मैं भूला नहीं था। अनमाइंडफुल मीन्स भूलना। I was not unmindful ऑफ the fact, उस तथ्य को, दैट जो, not so many years before, कुछ सालों पहले नहीं, they would not have saluted, उन्होंने सल्यूट नहीं किया था, बट अरेस्टेड मी, बल्कि मुझे क्या किए थे वो लोग, गिरफ्तार किए थे कुछ ही सालों पहले, मैं इस बात को भूला नहीं था। Finally a chevron of Impala jets left a smoke trail of the black, red, green, blue and gold of the new South African flag. Finally अंततः a chevron of Impala jet, Impala jet की एक विमान, लेफ्ट स्मोक धुआं छोड़ी, trail of the black V आकृति में, ऑफ ब्लैक काले रंग का, रेड लाल रंग का, ग्रीन हरे रंग में, ब्लू नीले एंड गोल्ड और सुनहले रंग में, of the new South African flag, South Africa के नए झंडे के समान, साउथ अफ्रीका के नए झंडे के समान उसमें अनेकों रंग के काले, red, green, blue, gold colour के धुएं छोड़ी। The day was symbolized for me by the playing of our two national anthems. The day was symbolized, वह दिन प्रतीक बन गया था, फॉर मी मेरे लिए, by the playing of our two national anthem, दो राष्ट्रीय राष्ट्रगीतों के बजने से, दो राष्ट्रीय राष्ट्रगीतों के बजने से वह दिन मेरे लिए एक प्रतीक बन गया था। And the vision of white singing, और गोरे लोगों की गीत, गीत का दृश्य, नकोसी सिकेलेल अफ्रीका उनके राष्ट्रगान का नाम है। And black singing Die Stem, Die Stem जो है ब्लैक लोगों का राष्ट्रगीत है। ये दोनों उनके लिए जो राष्ट्रगीत थे यह उनके दिन को एक प्रतीक बना दिए थे। The old anthem of the republic, ये जो है लोकतंत्र गणतंत्र के पुराने राष्ट्रगीत हैं। ऑल्दो यद्यप that day neither group knew the lyrics of the anthem, यद्यप that day उस दिन नाइदर ग्रुप कोई भी ग्रुप न्यू मीन्स नहीं जानता था, the lyrics इस गीत के तालमेल को, ऑफ the anthem यानी कि राष्ट्रगीत के सही लय को कोई नहीं जानता था। दे वंस डिस्पाइस, वे एक समय इससे घृणा करते थे। They would soon know the words by heart, शीघ्र ही वे इसका, इन शब्दों का अर्थ समझ जाएंगे।
तो इस प्रकार से आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये लेसन अच्छी प्रकार से समझ में आया होगा। ये पार्ट फर्स्ट था, पार्ट फर्स्ट यहाँ पे समाप्त होता है। पार्ट सेकंड भी बहुत जल्दी ही आप सभी लोगों के सामने सामने प्रस्तुत किया जाएगा। आप सभी लोग अधिक से अधिक इस लेसन को पढ़िए, समझने का प्रयास कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। दो से तीन बार अवश्य स्टूडेंट्स जो इस क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो देखें, ताकि ये लेसन बहुत अच्छी प्रकार से समझ में आ सके। Thanks a lot, have a nice day all of you.